दही में विटामिन C मजूत होने इसे ये इम्मिनिटी को बढ़ाने में मदद कर सकता है इतना ही नहीं दही स्किन के लिए काफी लाबदायक है असल में दही में प्रोटीन, कैल्शियम, विटामिन B6 और विटामिन B12 जैसे पोशक तक तक पाये जाते हैं तो आज मैं आपको बताने जारी हूँ दही खाने के फायदे फरस्ट है पेट भरे रहने का अनुभव होता है दही के सेवन से पेट पूरी तरह भरे रहने का एहसास लंबे समय तक बना रहता है इसलिए तो भोजन के बीच में दहीं का सेवन करने से भूप नहीं लगती है जिससे बजन कम करने में मदद मिलती है नेक्स्ट है प्रियापत प्रोटेंट से युक्त अहार दहीं में प्रचूर मात्रा में प्रोटेंट और कैल्शम होता है जो सरलता से शरीर में स्विकार किया जाता है और शरीर की जरूरत को पूरा करता है नेक्स्ट है उर्जा से भरपूर अहार दहीं के सेवन से भरपूर उर्जा तुरंट प्राप्त होती है और भाग दोड़ की बिज़से होने वाली थकान तुरंट कम होती है दहीं और शक्कर के सेवन से काम शक्ती बढ़ती है और शुक्राणों की संख्या और गुणवता में सुधार होता है नेक्स्ट है रोग प्रतिरोदक शक्ती बढ़ती है दहिं के सेवन चे शरीर की रोग प्रतिरोदक शक्ती बढ़ाने वाली कोशिकाएं सकरे होकर शरीर की रक्षा प्रणाली को मजबूती देती है है और जिवानों का नाश होता है और संक्रामक रोगों से बचा जा सकता है दांतों की सडन रोकी जा सकती है मधुमे को नियंतर में रखना दहिं से रक्त शरक्रा का स्तर सही रखकर मधुमे को नियंतरित रखने में मदद मिलती है मधुमे में होने वाली गुप्त अंगों की खूजली कम होती है नेक्स है पाचन क्रिया में सुधार दहिं का असानी से पाचन होता है उसी तरह पेट और आटों के पाचक स्तुराव असानी से इस्तियार होते हैं जिस से भारी भोज़िन मी सहस्था से पचाया जाता है ज़ादा तीखे तेल वाले मसाले दा चट पटे भ मिमारी की सभवना कम होती है रख्चाप नियंत्रन में रहता है रैक्स्ट का अध्रका स्वास्थ रहता है केलशियम और विटमिन डी दांत और हडियों को मुझबूत रखता है नेक्स्ट है आंतों का स्वास्थे सुधारता है लेक्टो बैक्टिरिया आंतों के स्वास्थे के लिए पुशक तक्तव जिवानु में पाये जाते हैं जो आंतों का स्वास्थे सुधारते हैं आंतों का कैंसर होने की स भराब कोशिकाई निकल जाती है तुचा पर निखार आता है संत्रे के छिलके के साथ दहीं लगाने से रंग गोरा होता है गुलाब जल और धल्दी के साथ मिलाकर दहीं लगाने से तुचा में निखार आता है और मुलायम होती है नीम बुरस और दहीं को मिलाकर लगाने से च वर्णाम आनने आते हैं और दहिं के साथ काली मिर्च पाउडर बालों को सstellen के सयवन करने से बालों की मस्तीर में बहाने को खोशकाओं की रसाइनिक प्रक्रिया में के रिभी आत्मक विचार और उदासिंता कम होकर मानसिक स्वास्थ बना रहता है यह विज्ञानिक तोर पर प्रमानित हुआ है तो यह थे धहीं खाने के कुछ फाइदे अब जान लेते हैं धहीं खाने की नुकसान धहीं में मजूद प्रोबायोटिक्स पेट की गर्मी को शांत करते है लेकिन कई बार यह गैस और ब्लोटिंग का कारण भी बन सकते हैं धहीं पच्टे में भारी होता है जिन लोगों को पेट में गैस बनने या ब्लोटिंग की समस्या रहती है उन्हें धहीं का सेवन नहीं करना चाहिए तो यह थे धहीं खानें के कुछ फाइदे और नुकसान अगर आपको यह वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा मिलते हैं अगली वीडियो के साथ धन्यवाद